नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। भारत पाक सीमा पर मिली 150 मीटर लंबी सुरंग। भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर लगे बाड़ के नीचे सुरंग का पता चला है। शनिवार को अधिकारियों ने बताया कि सीमा बल ने जम्मू में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सुरंग का पता लगाया। इसके बाद इलाके में सर्च ऑपरेशन तेजी कर दिया गया है। बताया जाता है कि इन सुरंगों के जरिए भारतीय सीमा में घुसपैठ की जाती है, जबकि आतंकी गतिविधियों के लिए भी सुरंग के इस्तेमाल की बात सामने आई है। बीएसएफ आईजी के मुताबिक जीरो लाइन से करीब 150 मीटर तक सुरंग बनी हुई है। कोरोना जांच में निजी लैब और निजी अस्पताल मरीजों को लूटने में लगे हैं। कुछ निजी लैबों में आरटीपीसीआर जांच के लिए सैंपल लेकर एंटीजन जांच कर उनकी रिपोर्ट दे दी जाती है, जबकि कुछ निजी अस्पतालों में बिना सरकार की अनुमति के ही एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट हो रहे हैं, जिसे लेकर रांची के उपायुक्त छवि रंजन को इस बात की शिकायत मिली है। डीसी के निर्देश पर Ranchi civil surgeon doctor Vijay Bihari Prasad ने शुक्रवार को एक छापामारी दस्ता का गठन किया है। झारखंड में परीक्षार्थियों पर लागू नहीं होंगे लॉकडाउन के नियम। झारखंड में लॉकडाउन 30 सितंबर तक बढ़ाया गया है, लेकिन नीट और जेईई जैसी प्रतियोगी परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों के लिए राज्य की hemant Soren सरकार ने बड़ी राहत की घोषणा की है। सरकार ने कहा है कि परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों पर लॉकडाउन के नियम लागू नहीं होंगे। यहां तक कि कंटेनमेंट जोन में रहने वाले छात्र छात्राओं को भी इम्तिहान देने के लिए जाने से नहीं रोका जाएगा। झारखंड में बारह सौ निन्यानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से दो सौ सत्तावन, पूर्वी सिंहभूम दो सौ तैंतीस, गिरिडीह अठहत्तर, दुमका पैंसठ, सरायकेला तिरपन, पलामू छियालीस, खूंटी बयालीस, गोड्डा बयालीस, चतरा इकतालीस, हजारीबाग इकतालीस, बोकारो छियासठ, कोडरमा पैंतीस, रामगढ़ पचपन, पश्चिमी सिंहभूम अट्ठाईस, देवघर अट्ठाईस, साहेबगंज छब्बीस, धनबाद साठ, गढ़वा उन्नीस, सिमडेगा पंद्रह, गुमला ग्यारह, पाकुड़ आठ, जामताड़ा चौबीस, लोहरदगा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या सैंतीस हज़ार एक सौ बारह है, जबकि पच्चीस हज़ार दो सौ सोलह लोग स्वस्थ हुए और तीन सौ अंठानवे की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पैंतीस लाख उनचालीस हज़ार सात सौ बारह है, जबकि सत्ताईस लाख बारह हज़ार पाँच सौ बीस लोग स्वस्थ हुए और तिरसठ हज़ार छः सौ सत्तावन की मृत्यु हुई। भारत में नए केस अठहत्तर हज़ार चार सौ उनासी मिले हैं, जबकि चौंसठ हज़ार नौ सौ बयासी लोग स्वस्थ भी हुए। राज्य में शनिवार को आठ की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से तीन, चतरा, पलामू, सिमडेगा, रांची, पश्चिमी सिंहभूम से एक एक की मौत हुई है। राज्य में नौ सौ अंठावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची तीन हज़ार छिहत्तर, पूर्वी सिंहभूम चौबीस सौ इकतीस, रामगढ़ पाँच सौ तैंतालीस, हजारीबाग पाँच सौ बारह, धनबाद पाँच सौ छः, बोकारो चार सौ अंठानवे, कोडरमा तीन सौ सतासी, गिरिडीह तीन सौ तैंतीस, गढ़वा तीन सौ बीस, लातेहार तीन सौ आठ, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ बानवे, साहिबगंज दो सौ पचासी, सरायकेला दो सौ पचासी, पलामू दो सौ उन्नीस, खूंटी दो सौ सोलह, दुमका दो सौ छः, सिमडेगा एक सौ निन्यानवे, गुमला एक सौ उनासी, देवघर एक सौ छियासठ, चतरा एक सौ साठ, जामताड़ा एक सौ पंद्रह, लोहरदगा एक सौ सात, गोड्डा अठासी, पाकुड़ चौरासी मरीज एक्टिव हैं।
झारखंड में पश्चिमी सिंहभूम में पुलिस नक्सली मुठभेड़। पश्चिमी सिंहभूम जिला के गुदड़ी थाना अंतर्गत जामताई गांव के चाईबासा पोडाहार जंगल में पीएलएफआई उग्रवादी के साथ कोबरा सीआरपीएफ व जिला पुलिस बल के जवानों के बीच मुठभेड़ हुई। जवानों के साथ उग्रवादियों के हुई मुठभेड़ में शनिचरा दस्ता का नाम दिया जा रहा है। बता दें कि मुठभेड़ के दौरान जवानों को भारी पड़ता देख नक्सली जंगल के रास्ते भागने में सफल रहे। पुलिस कर्मियों के लिए 50 लाख के बीमा की हो सकती है घोषणा। संक्रमण काल के दौरान झारखंड के पुलिस कर्मियों के लिए 50 लाख का बीमा कराने की घोषणा जल्द हो सकती है। पुलिस मुख्यालय में डीजीपी एमवी राव के नेतृत्व में डीआईजी कार्मिक ए विजय लक्ष्मी व Jharkhand police men's association, Jharkhand police association व झारखंड चतुर्थ वर्गीय एसोसिएशन के सदस्यों की उपस्थिति में हुई बैठक में यह बात सामने आई है। बता दें कि डीजीपी ने एसोसिएशन के सदस्यों को बताया कि पुलिस कर्मियों को कोरोना काल में 50 लाख का बीमा लाभ देने की घोषणा मुख्यमंत्री जल्द करेंगे। झारखंड के तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी को द्रोणाचार्य व अतनु दास को अर्जुन अवार्ड मिला। झारखंड के तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी को द्रोणाचार्य व तीरंदाज अतनु दास को अर्जुन अवार्ड मिला। पहली बार खिलाड़ियों को वर्चुअल राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बता दें कि भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कोरोना महामारी के कारण ऑनलाइन आयोजित किए गए समारोह में शानदार प्रदर्शन करने वाले देश के खिलाड़ियों को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से सम्मानित किया। आपको बता दें कि राष्ट्रीय खेल दिवस पर झारखंड के तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी को कोलकाता में ऑनलाइन द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया। बिजली दर वृद्धि पर उपभोक्ता आपत्ति दर्ज कराएँ। राज्य में बिजली दर बढ़ोतरी के संबंध में उपभोक्ता 2 सितंबर तक अपनी आपत्ति दे सकेंगे। इसके बाद झारखंड राज्य विद्युत नियामक आयोग इस पर निर्णय लेगा। इस बीच आयोग के उत्पादन, वितरण और दर निर्धारण संबंधी नियमावली पर भी लोगों से सुझाव मांगे गए हैं। अनलॉक 4.0 झारखंड में bus, shopping mall, hotel, salon खुलेंगे। राज्य सरकार ने शुक्रवार को कई सेवाओं में छूट के साथ राज्य में लॉकडाउन की अवधि 30 सितंबर तक बढ़ाने की घोषणा की है। इस संबंध में मुख्य सचिव के हस्ताक्षर से आदेश जारी कर दिया गया है। इस आदेश के तहत परीक्षार्थियों को लॉकडाउन के दौरान विभिन्न तरह के प्रतिबंधों से मुक्त रखा गया है। बता दें कि जिन क्षेत्रों को खोलने की इजाजत दी गई है वहां पर केंद्र और राज्य सरकार के दिशा निर्देश का पालन करना अनिवार्य होगा। नियम की अनदेखी करने वाले पर दंडात्मक कार्रवाई भी होगी। एक सितंबर से मिलने वाले छूट इस प्रकार हैं। राज्य के अंदर बसों का परिचालन परिवहन विभाग की शर्तों के अनुरूप होने लगेगा। होटल, लॉज, गेस्ट हाउस, धर्मशाला, रेस्टोरेंट और शॉपिंग मॉल खुलेंगे। गाइडलाइन के अनुसार सैलून व ब्यूटी पार्लर को भी खोलने की अनुमति दे दी गई है। शादी समारोह में अधिकतम 50 और अंतिम संस्कार में अधिकतम 20 व्यक्ति शामिल।
झारखंड सरकार ने कंटेनमेंट जोन के बाहर बस सेवा शुरू करने की अनुमति दे दी है। शुक्रवार को जारी निर्देश में बताया गया है कि सार्वजनिक परिवहन शुरू होने के बाद बस मालिकों, यात्रियों, बस के ड्राइवर और कंडक्टर को कई शर्तों का पालन करना होगा। विभाग ने 26 नियम बनाए हैं। आपको बता दें कि झारखंड सरकार के परिवहन विभाग ने कहा है कि किसी कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति को बस में यात्रा करने की अनुमति नहीं होगी। बस में यात्रा करने वालों के लिए मास्क या फेस कवर और ग्लव्स लगाना अनिवार्य होगा। साथ ही साथ लोग फेस शील्ड भी लगा सकते हैं। ड्राइवर और कंडक्टर के लिए मास्क के साथ फेस शील्ड पहनना अनिवार्य होगा। बस में यात्रियों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। अनलॉक 4.0 केंद्र सरकार ने जारी की गाइडलाइन। केंद्र सरकार की ओर से अनलॉक 4.0 के लेकर गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। अनलॉक 4 के निर्देश 30 सितंबर तक जारी रहेंगे। बता दें कि कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन का सख्ती से पालन किया जाएगा, जबकि कक्षा 9 से 12 तक के विद्यार्थी अपने स्कूल अपनी इच्छा से जा सकेंगे और शिक्षक से संपर्क भी कर सकेंगे। बता दें कि इक्कीस सितंबर से सामाजिक, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक और राजनीतिक कार्यक्रमों को करने की इजाज़त होगी, लेकिन यहाँ सौ से ज़्यादा लोग उपस्थित नहीं हो पाएंगे। दिशा निर्देश के अनुसार इस तरह के कार्यक्रम में मास्क पहनना अनिवार्य हो। मुख्यमंत्री hemant Soren ने राज्यपाल से की मुलाकात, कर्मा पर्व की दी बधाई। मुख्यमंत्री hemant Soren ने शनिवार को राजभवन में राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस शिष्टाचार भेंट के क्रम में दोनों ने एक दूसरे को करम पर्व की बधाई दी। मुख्यमंत्री ने इस क्रम में कोरोना के प्रसार पर नियंत्रण हेतु राज्य सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों की भी जानकारी राज्यपाल को दी। बस किराया 25 प्रतिशत तक बढ़ेगा। बसों में आवागमन के लिए जारी दिशा निर्देश के बाद झारखंड बस ओनर्स एसोसिएशन ने भाड़ा बढ़ाए जाने की संकेत दे दिए हैं। संगठन के अध्यक्ष ने कहा कि जब लॉकडाउन शुरू हुआ था तो डीजल की कीमत बासठ के आसपास थी, अब अस्सी के करीब हो गई है। उन्होंने कहा कि हम भाड़ा दोगुना तो नहीं करेंगे, लेकिन इतना जरूर बढ़ाएंगे कि अब घर से नहीं लगाना पड़े। मनरेगा योजना से गांव में खुशहाली, पलामू मनरेगा आयुक्त। मनरेगा योजना से गांव की प्रगति होगी। गांव के ग्राम सभा में सारी शक्ति है। ग्राम सभा को समाज के प्रति उत्तरदायी, जवाबदेह एवं पारदर्शी होकर योजनाओं का चुनाव करना होगा। मनरेगा के असली मालिक गांव के लोग हैं। ग्राम सभा में वैसी योजनाओं का चयन करें जो आपके सामुदायिक फायदे की हो। काम की मांग करें और मन लगाकर काम करें। मनरेगा की सफलता तभी है जब गांव की गरीबी दूर होगी। यह बातें मनरेगा आयुक्त सिद्धार्थ त्रिपाठी ने कही। रामगढ़ उपायुक्त ने जारी किए अनलॉक गाइडलाइंस। सरकार के आदेश के बाद रामगढ़ डीसी संदीप सिंह ने शनिवार को अनलॉक गाइडलाइन जारी किए हैं। उनके इस निर्देश के बाद अब बाजारों में रौनक एक बार फिर से लौटने की उम्मीद जगी है। शहर के प्रमुख चट्टी बाजार से लेकर बाजार टांड और मेन रोड में बंद पड़ी कई दुकानों के शटर आज खुल गए। शॉपिंग मॉल और नाई की दुकान भी लोगों ने खोल दी है।
करम पर्व प्रकृति के साथ समाज के समरूपता का परिचायक hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने करम पर्व की झारखंड वासियों को शुभकामनाएँ दी है। मुख्यमंत्री ने शनिवार को कहा कि प्रकृति महापर्व करम पूजा हमारे संस्कृति की धरोहर है। यह प्रकृति के साथ समाज के समरूपता का परिचायक भी है। ग्रामीण विकास मंत्री से मिले विजय हंसदा। राजमहल लोकसभा क्षेत्र के सांसद विजय हंसदा ने पाकुड़ परिसदन में राज्य के ग्रामीण विकास एवं संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात की। हंसदा ने मंत्री जी को क्षेत्र की बिजली, पानी, सड़क, स्वास्थ्य एवं ग्रामीण विकास से संबंधित समस्याओं से अवगत कराया। ग्रामीण विकास विभाग और बीआरएलएफ के बीच हुआ पाँच सौ पैंसठ दशमलव पाँच सात करोड़ का करार। कृषि संसाधन विकसित कर ग्रामीण अर्थव्यवस्था को गति देने के उद्देश्य से झारखंड सरकार के ग्रामीण विकास विभाग और बीआरएलएफ के बीच शुक्रवार को करार किया गया। मनरेगा आधारित वाटर शेड विकास परियोजना के कार्यान्वयन के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए गए। स्थिति बिगड़ी तो फिर करेंगे पूर्ण लॉकडाउन, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि झारखंड में अनलॉक का अगला चरण आरंभ हो गया है, लेकिन कोरोना संक्रमण की स्थिति बिगड़ेगी तो फिर से दी गई छूट को सीमित कर पाबंदियाँ बढ़ाई जाएगी। जरूरत पड़ने पर पूर्ण लॉकडाउन भी लागू किया जाएगा। पारा शिक्षकों को शिक्षक दिवस पर मिले तोहफा। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने शनिवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मुलाकात की। मोर्चा ने शिक्षा मंत्री को ज्ञापन देते हुए शिक्षक दिवस के दिन 5 सितंबर को पारा शिक्षकों को वेतनमान और स्थायीकरण का तोहफा देने की अपील की है। इस पर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि कोरोना संक्रमण की वजह से पारा शिक्षकों के स्थायीकरण और वेतनमान में थोड़ा विलंब हो रहा। पारा शिक्षक धैर्य रखे, सत्रह साल से जो जंग पारा शिक्षक ने लड़ी है उनका परिणाम सुखद होगा। राजनीतिक दबाव पर मुकदमा दर्ज कर रही पुलिस, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मुख्य सचिव सुखदेव सिंह को पत्र लिखकर आरोप लगाया है कि पुलिस व्यक्ति द्वेष और राजनीतिक दबाव में मुकदमे दर्ज कर रही है। ऐसे मामले में उन्होंने जाँच कराकर दोषी अफसरों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने कहा है कि यह नहीं भूलना चाहिए कि सरकारें आती जाती रहेगी, पुलिस अधिकारी एक स्थान से दूसरे जगह चले जाएँगे, लेकिन दस्तावेज जिंदा रहता है। रांची पुलिस ने बगैर मास्क पहने चार सौ चौंतीस का काटा चालान। कोरोना वायरस संक्रमण तेजी से फैलने के बावजूद आम लोग मास्क पहनने को लेकर गंभीर नहीं है। मास्क नहीं पहनने वालों को लेकर ट्रैफिक पुलिस लगातार अभियान भी चला रही है। रांची ट्रैफिक पुलिस ने शहर के विभिन्न चौक चौराहे पर अभियान चलाकर चार सौ चौंतीस लोगों से फाइन की वसूली की। बता दें कि दो लाख सत्रह हजार रुपये की वसूली पुलिस कर चुकी है।
अवकाश के दिन भी मुख्यालय से पुलिसकर्मियों के बाहर जाने पर रोक। झारखंड सीआईडी मुख्यालय समेत अन्य पुलिस कार्यालयों में शनिवार व रविवार को अवकाश होता है। सीआईडी मुख्यालय में कोरोना संक्रमित पुलिसकर्मियों के लगातार मिलने के बाद नया आदेश जारी हुआ है। आदेश के मुताबिक अवकाश के दिनों में मुख्यालय से बाहर जाने पर पूरी तरह रोक लगाई गई है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.